कहते हैं, चोर चोरी से जाए पर हेरा फेरी से न जाए। अचानक से GPS border के पास ऑफ क्यों कर दिया है पाकिस्तान ने? क्या कुछ बड़ा होने वाला है? और जहां पाकिस्तान ये सब कुछ कर रहा है तो वहीं भारत ने S-400 को लगा दिया है। आखिर चल क्या रहा है बॉर्डर पर? जहां एक तरफ ये सारी चीजें हो रही हैं तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान ने अब एक ऐसा काम किया है जिससे खुद सिंध के लोग हो गए हैं खफा और कह रहे हैं कि तुमने हिंदुओं के लिए बैन किया पर असर हम पर हो रहा है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बड़ी अजीब सी बात होती है जब पाकिस्तान भारत के अंदर भारतीय मुसलमानों को लेकर कोई टिप्पणी करता है तो, और ये कहता है कि भारत में मुसलमानों की आज़ादी छीनी जा रही है, और ये कहते हुए जरा भी शर्म महसूस नहीं होती है पाकिस्तान के बड़े छोटे कोई भी नेता को। सारे बेशर्म बनकर इस बात को कहते हैं। अभी एक ताज़ा फैसला लिया है पाकिस्तान ने, और ये ताज़ा फैसला एकदम से लगेगा जैसे कि हाँ, पाकिस्तान अब उन युगों में जा रहा है वापस जहां पत्थर तोड़ते थे, पत्थर से आग लगाते थे, मतलब पाषाण काल में वो पीछे जा रहा है। वैसे आपको बता दें, कहीं फिर इतना पीछे ना चला जाए कि पूंछ निकलने लगे, कुछ वैसा ही हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान ने हिंदुओं को टारगेट करते हुए अपनी यूनिवर्सिटीज में एक फैसला लिया है कि उनके विश्वविद्यालय में होली का सेलिब्रेशन नहीं किया जाएगा। आखिर ये सारा बवाल सब खड़ा कहाँ से हुआ है, तो आपको बता दें, पिछली बार यानी मार्च के महीने में जो होली मनाई गई, उस होली में एक यूनिवर्सिटी है पाकिस्तान की, कायदे आजम यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। ये जो यूनिवर्सिटी है, ये यूनिवर्सिटी जिन्ना के नाम पर बनाया गया था और जिन्ना की याद पर बनाया गया था। इस यूनिवर्सिटी में होली का सेलिब्रेशन हुआ था और इस होली के सेलिब्रेशन में बहुत बड़ी संख्या में छात्रों ने भाग लिया था। हिंदू भी थे उसमें और मुसलमान भी थे। उस समय सोशल मीडिया में कई तरह की बातें होने लगी थी और इन बातों में ये कहा जाने लगा कि मुस्लिम लोग होली क्यों मना रहे हैं। होली एक ऐसा त्योहार है जिसे लगभग आज के समय में तो यूरोप में भी बहुत प्रचलित है, अमेरिका में भी बहुत प्रचलित है, रूस में इसे बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। तो दुनिया भर में ये होली फैल रहा है। पाकिस्तान में भी ये होली मनाया जाता है और हर समुदाय के लोग इसमें शामिल होते हैं, गुलाल लगाते हैं, रंग लगाते हैं, तो अच्छा सा लगता है। ऐसा लगता है जैसे कि बचपना निकल कर बाहर आ गया हो। इस त्योहार को सामान्यतः मनाने में किसी को कोई परहेज, किसी तरह की कोई बात नहीं होती है, लेकिन पाकिस्तान में इसे बैन कर दिया गया। हालांकि 1980 के दौर में जब पुराने क्रिकेटर वगैरह होते थे, आते थे, वो भी होली मनाते थे, पर ये अब नई सरकार ने ऐसा लगता है जैसे धकेल रहे हैं पाकिस्तान को। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो खास तौर पर पाकिस्तानी हैं, जो सपोर्ट में हैं कि ठीक किया होली बैन कर दिया तो, तो बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो ये सवाल कर रहे हैं कि ठीक है आपने ये होली बैन कर दिया। होली बैन करने का वजह भी दिया पाकिस्तान की सरकार ने। पाकिस्तान की सरकार ने ये बोला कि होली हमने इसलिए बैन कर दिया है कि कहीं हमारे धर्म पर आफत ना आ जाए। माने कहने का अर्थ है कि कहीं हिंदू धर्म लोग अपनाने ना लगे, हम अपने इस्लाम पर किसी तरीके का कोई खतरा नहीं चाहते हैं। अब इस पर बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं, पाकिस्तानी मूल के ही हैं, जो कह रहे हैं कि ठीक है आपने हिंदुओं के त्यौहार के साथ ऐसा किया, मान लो कल को भारत भी इसी तरीके से फैसला लेता है और मुस्लिमों के त्यौहार पर बैन लगा देता है तो फिर कैसा लगेगा। खैर, अब पाकिस्तान सरकार का ये फैसला खुद पाकिस्तान सरकार के लिए एक समस्या बन रही है। समस्या क्यों बन रही है? तो पाकिस्तान में एक इलाका है सिंध इलाका। ये सिंध इलाके का अपना एक संस्कृति है, कल्चर है। यहाँ पर होली और दिवाली दोनों ही मनाई जाती है। और आपको बता दें, अभी सिंध प्रांत के लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि तुम क्या सिर्फ इस्लामाबाद के नियम चलाओगे, हमारी संस्कृति का क्या है, तुम हमारी संस्कृति के साथ खिलवाड़ क्यों कर रहे हो? हम तो होली भी मनाते हैं और दिवाली भी मनाते हैं, तो इसका अर्थ हो गया कि अब हम होली और दिवाली नहीं मनाएंगे। खैर, न जाने ये देश और कितना गर्त में जाएगा। खैर, इन सब के अलावे एक और चीज चल रही है जिसको लेकर कहा जा रहा है कि कुछ न कुछ बॉर्डर पर चल जरूर रहा है। पाकिस्तान ने भारत से लगी सीमा के दो इलाकों में अचानक से विमान और हेलीकॉप्टरों के उड़ान भरने पर पाबंदी लगा दी है। इतना ही नहीं, इन इलाकों में जीपीएस सिग्नल को भी बंद कर दिया गया है। इससे इन इलाकों में रहने वाले लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अभी तक पाकिस्तान ने इन इलाकों में जीपीएस बंद करने का कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया है, लेकिन बताया जा रहा है कि कुछ न कुछ इस इलाके में जरूर होने वाला है। ये जो स्क्रीन पर आप मैप देख रहे हैं, इस मैप में दो पॉइंट है, एक रहीम यार खान इलाके के आसपास और दूसरा लाहौर के आसपास। इन इलाकों में खास तौर पर नोटिस टू एयर मिशन यानी कि नोटम भी जारी कर दिया गया है। और बड़ी बात यह है कि जीपीएस का इस्तेमाल बंद कर दिया गया है। कहा जा रहा है कि हो सकता है ये दो इलाके में पाकिस्तानी वायुसेना उतरे और पाकिस्तानी वायुसेना अब यहाँ युद्धाभ्यास करेगी या मिसाइल फायर करेगी, ये इस वक्त कुछ भी कंफर्म नहीं है। दो इलाके इन्होंने चुने हैं। कहा जा रहा है एक इलाके में अगर कोई गड़बड़ होने से ये दूसरे इलाके की तरफ बढ़ेंगे, यानी इन इलाकों में हवाई यात्रा प्रतिबंधित है।
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। अब यहाँ पर पाकिस्तान युद्धाभ्यास करता है या फिर किसी तरीके का मिसाइल परीक्षण करता है, इस चीज को अभी तक साफ नहीं किया गया है। पर हाँ, आपको मन में आएगा ख्याल कि क्या भारत तैयार है, कहीं भारत ऐसा न हो कि तैयार न हो और पाकिस्तान की साजिश का शिकार हो जाए। तो आपको बता दें, इस वक्त जितनी चौकन्नी हमारी सेना है उतना चौकन्ना शायद ही कोई हो, इसलिए क्योंकि भारत को भी ये चीज बहुत अच्छे से पता है कि यहाँ पर कुछ भी डूबता हुआ पाकिस्तान कर सकता है। जनता के अंदर विद्रोह फैला हुआ है और इस विद्रोह को दबाने के लिए, अपनी जनता का ध्यान भटकाने के लिए हो सकता है छोटे मोटे युद्ध की तरफ बढ़ने की कोशिश करे। एक इमेज है जो चाइनीज टेलीग्राम चैनल पर बहुत तेजी से वायरल हो रही है। कहा जा रहा है कि भारत ने गुजरात के पास अपने S-400 की तैनाती की है। इस तस्वीर को बहुत ज़्यादा साझा किया जा रहा है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि भारत ने भी अपनी तैनाती करके रखी हुई है कि अगर पाकिस्तानी सेना जरूरत से ज़्यादा तेज बनने की कोशिश करेगी तो ठुकाई करने के लिए पहले से ही सामान मौजूद हो। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इस मैप को। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत के साथ लड़ने की कोई गलती कर सकता है पाकिस्तान? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।